कोरोना वायरस के वेरिएंट ओमिक्रोन के चलते एक बार फिर लोग वर्क फ्रॉम होम करने को मजबूर हैं। इस वजह से घर पर ज़्यादा चीज़ें खाने पीने में आ जाती हैं। नतीजतन, मोटापा बढ़ने की संभावना बढ़ जाती है। वहीं, ज़्यादातर लोग सर्दियों के दिनों में सर्दी और आलस के चलते फ़िज़िकल एक्टिविटी या एक्सरसाइज करने से बचते हैं। यही वजह है कि इस स्थिति में मोटापे से बचने के लिए दिल्ली की प्रसिद्ध न्यूट्रिशनिस्ट डॉक्टर शैली तोमर लोगों को अपनी आहार सूची में आसानी से पचने और कम कैलोरीज वाली चीज़ों को शामिल करने की सलाह देती हैं। इससे आपका वज़न हमेशा मेंटेन रहेगा और आप सेहतमंद रहेंगे। यहाँ हैं वे फ़ूड जो वर्क फ्रॉम होम में भी आपका वज़न कंट्रोल करेंगे। एक खिचड़ी और दलिया खाएँ। आजकल लोग दलिया या खिचड़ी खाने से बचते हैं, जबकि ये दोनों स्वादिष्ट और सेहतमंद होती हैं। इनमें कैलोरीज भी कम मात्रा में होती है। खिचड़ी और दलिया में मात्र 100 माइनस एक सौ पचास कैलोरीज होती हैं, जो आपका वज़न नियंत्रित रखते हैं। हेल्दी खिचड़ी और दलिया बनाने के लिए इसमें प्याज, शिमला मिर्च, बीन्स और गाजर जैसी सब्जियों का उपयोग कर सकते हैं। दरअसल, ये सभी सब्ज़ियाँ फाइबर तत्व की अच्छी स्रोत होती है, जो मोटापा कम करने में भी मददगार है। दो वेजिटेबल सूप रखें फिट। वेजिटेबल सूप एक अच्छा फ़ूड कॉम्बिनेशन है जो आसानी से पचने वाला है। इसे विभिन्न सब्जियों को उबालकर ब्लेंड करके बनाया जाता है। सूप को टेस्टी बनाने के लिए इसमें धनिया और नींबू का उपयोग करें। ब्रोकली, पत्तागोभी और लेमन कोरिएंडर सूप आपको ओवरईटिंग से बचाता है, जिससे वज़न को कम करने में मदद मिलती है। इसके अलावा चुकंदर, शिमला मिर्च, पालक और टमाटर का सूप तैयार किया जा सकता है। सब्जियों से तैयार सूप में विटामिन और एंटीऑक्सीडेंट तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। weight loss के लिए सूप हमेशा डिनर से थोड़ी देर पहले या साथ लेना चाहिए। तीन चना और मखाना का सेवन करें। मोटापा बढ़ने का एक कारण जंक फ़ूड है। इससे बचना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा हेल्दी फूड्स को अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए। बिस्कुट, चिप्स, वेफर्स और नमकीन की जगह हेल्दी स्नैक्स जैसे भुना चना, मखाने, अंकुरित मूंग चाट या घर में बने पॉपकॉर्न खाने चाहिए, जो आपको हमेशा फिट रखने में मददगार हैं। इसके अलावा सर्दियों के दिनों में आप शकरकंदी चाट ट्राई कर सकते हैं। चार नींबू पानी रखे हेल्दी। ज़्यादातर लोग सुबह से चाय या कॉफ़ी का सेवन करते हैं, जो पेट में कई तरह की समस्याएँ पैदा करती है। ऐसे में अगर आप अपनी हेल्थ के प्रति अवेयर हैं तो चाय या कॉफ़ी की जगह जीरा, मेथी दाना या नींबू का पानी पी सकते हैं। यह बॉडी में हर तरह के मेटाबॉलिज्म को सपोर्ट करते हैं। इस वजह से वज़न हमेशा कंट्रोल रहता है। वहीं यदि आपको चाय या कॉफ़ी की आदत है तो खाली पेट पीने से बचना चाहिए। पाँच ज़्यादा से ज़्यादा फल खाएँ। अगर आप खुद को हेल्दी और फिट रखने का ख्वाब देख रहे हैं तो अपने आहार में फलों को शामिल करें। विभिन्न प्रकार के फल प्रकृति के अनमोल तोहफे हैं, जो हमेशा सेहतमंद रखने में मददगार है।
सर्दियों में मौसमी फल संतरा के अलावा किन्नू और सेब का सेवन कर सकते हैं। इसमें विटामिन सी और फाइबर तत्व अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं। इसके अलावा पपीता भी आप खा सकते हैं। यह शरीर के डाइजेशन को ठीक रखता है। छह डोसा और इडली भी खा सकते हैं। पोहा, ढोकला, इडली कुछ ऐसे फर्मेंटेड फूड्स हैं जो पचने में आसान हैं। इन्हें आप अपने लंच या डिनर में शामिल कर सकते हैं। इसके अलावा आप सूजी डोसा, वेजिटेबल पोहा, रागी डोसा और रागी इडली भी डाइट में शामिल कर सकते हैं। दरअसल, इन सभी में प्रोबायोटिक्स अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं जो कि पाचन तंत्र को दुरुस्त रखते हैं। सात बथुआ रायता है फायदेमंद। सर्दियों के दिनों में बथुआ आसानी से मिल जाता है। इसमें calcium, vitamin A, vitamin B और आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। यह आपको सेहतमंद रखने में मददगार है। इससे तैयार रायता बेहद स्वादिष्ट और पौष्टिक होता है, जिसे आप अपने लंच में शामिल कर सकते हैं। यह वेट कंट्रोल करने और कब्ज से राहत दिलाने में कारगर है।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा हाशमी डॉट कॉम।